Hello students, welcome to all of you. Here's your science and maths teacher nancymam. So आज हम class 8 का फोर्थ चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, practical Geometry. इसके अंदर हम क्वाड्रिलेटरल्स बनाना सीखेंगे। compass से हम किस तरह से क्वाड्रिलेटरल्स ड्रॉ करेंगे जब हमें साइड्स की वैल्यू गिवन होगी। सो हम इसकी exercise 4.1 स्टार्ट करते हैं। सो exercise 4.1 का फर्स्ट क्वेश्चन है, quadrilateral हमें ड्रॉ करना है ए बी सी डी, जिसमें ए बी की लेंथ है जो 4.5 सेंटीमीटर, बी सी की है 5.5, C D 4, A D 6 and A C 7। यानी कि वैसे हमारी quadrilateral में कितनी साइड्स होती है, 4, लेकिन अगर 5 है तो मतलब उसके अंदर एक डायगोनल भी प्रेजेंट है। तो इसके लिए पहले हम एक रफ quadrilateral ड्रॉ करेंगे। अब हमें साइड्स के गिवन है ए बी सी डी, हमें quadrilateral बनाना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, quadrilateral रफ ड्रॉ करेंगे, जिस तरह से हमने ये बना लिया। क्या quadrilateral का नाम होगा हमारा, A B C and D. हमारे पास साइड्स किसकी गिवन है, ए बी की, बी सी की, सी डी की एंड ए डी की। और लास्ट साइड हमें क्या गिवन है, हम यहाँ पर देख सकते हैं ए सी। ए सी यानी कि ये वाली साइड भी हमें क्या है, गिवन है। और ये क्या होता है, हमारा quadrilateral का डायगोनल है। अब हम देख सकते हैं कि ये डायगोनल क्या कर रहा है, इसे दो ट्रायंगल्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। एक ये वाला ट्रायंगल हो गया A B C and second one is A D C, मतलब दो ट्रायंगल्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। यानी कि जब भी हम quadrilateral बनाएंगे पहले हमें क्या बनाना है, उसका डायगोनल, फिर उसके साथ हमें दो ट्रायंगल्स ड्रॉ करने हैं। तो सबसे पहले यानी हमें क्या साइड चाहिए होगी, ए सी। ए सी क्या है हमारी, 7 सेंटीमीटर। तो हम क्या करेंगे, पहले ए सी एक 7 सेंटीमीटर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम क्या देख रहे हैं, ए सी की साइड में क्या बना हुआ है, ए डी, और सी से यहाँ क्या बना हुआ है, सी डी। तो हमें पहले क्या चाहिए, ए डी, और ए डी की हमारी साइड क्या है, 6 सेंटीमीटर, यानी कि हम अपने compass को क्या करेंगे, 6 सेंटीमीटर ओपन कर लेंगे। अब हमने क्या किया, अपने compass को 6 सेंटीमीटर ओपन कर लिया है। फाइन, तो ये 6 सेंटीमीटर हमारी ओपन हो चुकी है। हम क्या करेंगे, ए डी बनाने के लिए यहाँ से 6 सेंटीमीटर पर क्या करेंगे, एक आर्क लगाएंगे इस तरह से। फाइन, अब हमें क्या चाहिए, सी से हमें डी चाहिए, और सी डी की लेंथ क्या है, 4 सेंटीमीटर, यानी कि हमें अपने compass को क्या करना पड़ेगा, 4 सेंटीमीटर ओपन करना पड़ेगा। तो ये क्या होगी हमारी, 4 सेंटीमीटर ओपन हो गई। तो अब हम क्या करेंगे, सी से compass उठाएंगे और यहाँ पर इस आर्क को कट कर देंगे, यानी कि ये क्या बन गया, ए डी, और ये क्या बन गया, सी डी। जब हम इस लाइंस को ज्वाइन करेंगे तो यहाँ पर एक ट्रायंगल की शेप आ जाएगी। तो ये हमारा क्या बन गया, ए डी, और ये क्या बन गया हमारा, सी डी। हमें याद रखना है कि इस quadrilateral को देखकर हमें आर्क्स लगानी है। ए से हमारे कहाँ लग रही है, डी पे, तो हम ए डी की एक साइड देखेंगे और उतनी compass ओपन करके इस तरह आर्क लगा देंगे। सी से क्या बन रहा है, डी, यानी सी डी, और सी डी का जो लेंथ है क्या है, 4 सेंटीमीटर। हमने 4 सेंटीमीटर ओपन करके यहाँ पर आर्क लगा दी। अब नेक्स्ट क्या हमने देखना है, नीचे वाला ट्रायंगल, यानी कि ए से बी तक, और ए से बी की लेंथ क्या है, 4.5। तो हम अपनी compass को क्या करेंगे, 4.5 सेंटीमीटर ओपन कर लेंगे।
तो हमने क्या किया, अपने compass को 4.5 सेंटीमीटर ओपन कर लिया। 4.5 किसके लिए था, ए बी के लिए, यानी कि ए पे जो लेनी है compass और हमने बी तक एक आर्क लगानी है नीचे की तरफ। तो ये हमारी क्या लग गई, एक आर्क लग गई। अब क्या लेना है हमने, सी से बी तक, बिकॉज ए बी तो बना लिया, अब सी से बी लेना है। सी से बी की लेंथ क्या है हमारी, बी सी यानी कि 5.5 सेंटीमीटर। तो हम अपने compass को क्या करेंगे, 5.5 सेंटीमीटर ओपन कर लेंगे। और क्या करना है हमने, सी से बी पे आर्क लगानी है, यानी कि सी पे हम compass रखेंगे और बी पर एक आर्क लगा लेंगे। अब हमें क्या करना है, इनको मैच करना है। इस तरह से हमने इन लाइंस को ज्वाइन कर दिया, ये बन गया सी बी, ये बन गया ए बी। साइड्स भी हमने लिख दी, तो ये हमारा एक quadrilateral ड्रॉ हो गया। इस तरह से हम आगे के क्वेश्चन भी कर सकते हैं। अब हम देख रहे हैं नेक्स्ट quadrilateral क्या है हमारा, जे यू एम पी. तो हम क्या करेंगे, quadrilateral बना लेंगे इस तरह से, J U M and P. और यहाँ पर एक डायगोनल कौन सा गिवन है हमारा, J U U M. J U यानी कि ये, यू एम यानी कि ये साइड, फिर एम पी यानी कि ये वाली side, and P J is equal to this side. Last में क्या गिवन है, पी यू, यानी कि हमें ये वाला डायगोनल गिवन है। और पी यू कितना है, 6.5। तो हम क्या करेंगे, पहले पी यू की तरह एक 6.5 लाइन लगा लेंगे, पी यू। उसके बाद पी से हमने क्या देखना है, पी से हमने क्या देखना है, एम के ऊपर एक आर्क लगानी है, तो यानी कि पी एम चाहिए। और पी एम कहाँ पे है, 5 सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पर रख के हम 5 सेंटीमीटर की आर्क लगा लेंगे। अब यू से हमें कैसी आर्क लगानी है, एम तक, यानी कि यू एम। यू एम क्या है, 4 सेंटीमीटर, तो यू से लेके एम तक एक आर्क लगेगी, दिस वन। जब हम इसे ज्वाइन करेंगे इस तरह से बन जाएगा। ये एक रफ फिगर है, आप जब बनाएंगे इसकी शेप अलग भी हो सकती है। इसके बाद हमें पी से किस पे लगानी है, जे पे, यानी कि P J. P J is 4.5 centimetre, तो यहाँ रख के हम एक 4.5 सेंटीमीटर की आर्क लगाएंगे। नेक्स्ट क्या है हमारा, यू, यू से जे, यानी कि U and J, J U 3.5, तो यहाँ से लेके हम ऐसे आर्क लगाएंगे और ये क्या बन जाएगा, एक quadrilateral. इसे भी हम इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। parallelogram यहाँ पर बनाना है। parallelogram हमें कौन सा ड्रॉ करना है, एम ओ आर ई। और यहाँ पर सिर्फ 3 लेंथ्स गिवन है। वैसे हमें कितनी चाहिए होती हैं एक फिगर बनाने के लिए, 5 चाहिए होते हैं, बिकॉज उसका डायगोनल भी चाहिए होता है। तो अब यहाँ पर 3 गिवन है। अब 3 से हम वो बाकी की 2 लेंथ्स कैसे निकालेंगे, अब हम पहले रफली ड्रॉ करते हैं M O R E parallelogram. Suppose parallelogram हमने ये ड्रॉ किया M O R E, M O R E मोर। अब हमें क्या क्या गिवन है, ओ आर, ओ आर यानी कि this side 6 centimetre. Next R E, R E यानी कि this side 4.5 centimetre. Next E O, E O यानी कि ये वाला डायगोनल, दैट इज 7.5 सेंटीमीटर। अब हमें चाहिए कि ये दो साइड्स, हमें parallelogram की प्रॉपर्टी क्या पता होती है कि parallelogram में अपोजिट साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। यानी कि अगर ये 6 सेंटीमीटर है तो हमारा ई एम भी क्या हो जाएगा, 6 सेंटीमीटर, यानी कि हमारे पास पाँच, फोर्थ साइड भी क्या आ गई, 6 सेंटीमीटर। नेक्स्ट अगर ये 4.5 सेंटीमीटर है तो इसको सामने वाला भी क्या होगा, 4.5 सेंटीमीटर।
यानी कि ओ एम भी क्या हो जाएगा हमारा 4.5 सेंटीमीटर। तो अब हमारे पास फाइव साइड्स आ गई हैं। सबसे पहले हमें क्या ड्रॉ करना होता है एज यूजुअल डायगोनल, तो पहले हमें ई ओ चाहिए। ई ओ क्या है हमारा 7.5 सेंटीमीटर, तो हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे पहले 7.5 सेंटीमीटर। तो हमने यहाँ पर पहले क्या ड्रॉ कर लिया, ई ओ हमारी जो साइड है वो क्या है 7.5 सेंटीमीटर, यानी कि हमने जो डायगोनल है वो पहले ड्रॉ कर लिया। अब हमें क्या बनाना है, ई से या तो हम एम पे आते हैं आर पे, तो पहले हम आर ड्रॉ करते हैं। ई से आर पे जाना है, कितना है 4.5 सेंटीमीटर, तो पहले हम स्केल को सॉरी compass को कितना ओपन कर लेंगे 4.5 सेंटीमीटर। तो हमने यहाँ पर compass को ओपन कर लिया 4.5 सेंटीमीटर और हमें क्या चाहिए, ई से आर पे एक आर्क चाहिए, तो मैंने यहाँ पर एक आर्क ड्रॉ कर ली। नेक्स्ट क्या करना है, ओ से चाहिए, ओ से कौन सी आर्क चाहिए, आर की, ताकि हम इन दोनों को ज्वाइन कर सकें। ओ से आर क्या है 6 सेंटीमीटर, तो मैंने क्या करा compass को 6 सेंटीमीटर ओपन कर लिया और यहाँ से क्या की 6 सेंटीमीटर पर एक आर्क लगा दी, यानी कि हमारा आर पॉइंट आ चुका है। तो ये हमारा हो गया आर पॉइंट और हम क्या करेंगे इसको स्केल से ज्वाइन कर देंगे। इसके बाद हमें क्या चाहिए, ई से नीचे जाना है, ई से एम पे, ई से एम कितना है 6 सेंटीमीटर, तो ई से एम हमने पहले ये 6 सेंटीमीटर ओपन किया हुआ है, तो हम नीचे एक आर्क लगा देते हैं इस साइड, इस तरह से ये आर्क लग गई। और उसके बाद क्या चाहिए, ओ से हमें इस वाली आर्क को चाहिए, ओ से एम क्या होता है 4.5 सेंटीमीटर, तो हमने compass क्या कर ली 4.5 सेंटीमीटर ओपन कर ली और यहाँ पर क्या किया, यहाँ से एक आर्क लगा दी। आर्क ऐसे लगे कि हमारे दोनों की दोनों आर्क्स एक दूसरे को क्रॉस करें। अब हम क्या करते हैं, चारों को ज्वाइन कर देते हैं। अब हमने इन चारों को क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया, ये आर पॉइंट हो गया, एम हो गया। अब हम इनकी साइड्स लिख देते हैं। ओ आर क्या था हमारा 6 सेंटीमीटर, उसके बाद ओ एम क्या है 4.5, ओ एम हमने लिख दिया 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। ये अगर 6 है तो ये भी 6 है, यानी कि ई एम भी क्या है हमारा 6 सेंटीमीटर और this side is 4.5 centimetre. तो ये हमारा क्या बन गया, एक parallelogram बन गया एम ओ आर ई। अब जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है that is B E S T rhombus बनाना है। rhombus की क्या क्वालिटी होती है कि उसकी चारों की चारों साइड्स इक्वल होती हैं। अब इसमें क्या है, बी ई गिवन है और ई टी गिवन है। अब हम पहले रफली ड्रॉ करके देखते हैं कि हमें गिवन क्या क्या है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक rhombus ड्रॉ कर लेते हैं। सपोज ये हमारा एक rhombus है। इनके लिए रफ डायग्राम बनाना बहुत ज़रूरी है जब भी हम ये शेप्स बनाते हैं। तो हमें क्या चाहिए, B E S T, B E N S T. अब हम पहले देखते हैं क्या क्या गिवन है। B E, B E is this side यानी कि 4.5 centimetre and next one is E T, E T यानी कि ये जो इसका डायगोनल होगा दैट इज 6 सेंटीमीटर। अब हम देख सकते हैं कि एक साइड अगर 4.5 है तो मैंने आपको क्वालिटी बताई है rhombus की कि चारों की चारों साइड सेम होती हैं, तो अगर ये 4.5 है तो हमारा ये भी 4.5 सेंटीमीटर हो जाएगा। This one is also 4.5 centimetre and this one is also 4.5 centimetre. तो यानी कि हमारे पास सारी की सारी साइड्स आ गई हैं। बी ई हमें गिवन थी और क्या आ गई हमारी E S 4.5, next S T that is also 4.5 centimetre and next B T that is also 4.5 centimetre. हमारे पास अब फिर से 5 लेंथ्स आ चुकी हैं। तो अब पहले की तरह हमें पहले क्या ड्रॉ करना होता है, डायगोनल। पहले हमें टी ई चाहिए, टी इज 6 सेंटीमीटर।
तो हमने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दिया टी ई सिक्स सेंटीमीटर। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ई से एस पे एक आर्क लगानी है और टी से भी एस पे, कितना कितना 4.5। तो हमने 4.5 सेंटीमीटर हमने compass खोल लिया। तो ई से लेके एस तक एक आर्क गई, यहाँ से लेके एस तक, और टी से लेके एस तक भी क्या 4.5। तो पहले हमारी compass ओपन है, हमने क्या कर दिया 4.5 आर्क लगा दी। सिमिलरली ई से बी तक हमें 4.5 चाहिए, हमने यहाँ पर भी आर्क लगाई, और टी से बी तक भी क्या है 4.5, तो हमने क्या करा यहाँ से भी एक आर्क लगा दी। तो अब हम क्या करेंगे, इन चारों को ज्वाइन कर देंगे। तो इस तरह से हमने ज्वाइन कर दिया। तो हम पॉइंट्स के नाम लिख देते हैं। सबसे ऊपर वाला था एस और नीचे बी, तो ये हो गया एस एंड नीचे हमारा यहाँ हो गया बी। कितनी कितनी साइड थी, 4.5 centimetre, this is also 4.5 centimetre, 4.5 centimetre and 4.5 centimetre. इसके साथ हमारी एक्सरसाइज भी कंप्लीट होती है।